Welcome guys, आज के इस video में हम instagram ka purana account delete karke new account बनाना सीखेंगे। instagram ki purani id delete karke new id बनाना सीखेंगे। तो गाइज अगर आप भी अपने instagram ka purana account delete karke new account बनाना चाहते हैं तो गाइज ये video सिर्फ आप ही के लिए। अगर आप इस video को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक देख लेते हैं तो आप बहुत ही आसानी से अपने instagram ka purana account delete karke new account बनाना सीख जाएंगे। अपने instagram ki purani id delete karke new id बनाना सीख जाएंगे। तो गाइज video को स्टार्ट करने से पहले इस video को लाइक कर देना है और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट कर देना है। तो गाइज चलिए फिर video को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज instagram ka purana account delete करने के लिए सबसे पहले आपको अपने instagram में चले आना है और instagram में आने के बाद अपने प्रोफाइल में चले आना है और प्रोफाइल में आने के बाद यहाँ पर राइट साइड कोने में जो थ्री लाइन दिख रहा है अब आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग का आइकन देखने को मिल जाएगा, तो अब आपको इसमें चले आना है और सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर नीचे के साइड आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा हेल्प का, तो अब आपको इस पर क्लिक करना है। और जैसे ही हेल्प पे क्लिक कर देंगे यहाँ पर आपको कुछ ही तरह से ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो अब आपको यहाँ पर जो थर्ड नंबर पे एक ऑप्शन दिख रहा है हेल्प सेंटर का, तो अब आपको इस पर क्लिक करना है। और जैसे ही हेल्प सेंटर पे क्लिक कर देंगे यहाँ पर आपको कुछ ही तरह का पेज देखने को मिल जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर जो थ्री लाइन दिख रहा है अब आपको इस पर क्लिक करना है। और जैसे ही थ्री लाइन पे क्लिक कर देंगे यहाँ पर आपको कुछ ही तरह से ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो अब आपको यहाँ पर जो सेकंड नंबर पे एक ऑप्शन दिख रहा है मैनेज your account का, तो अब आपको इस पर क्लिक करना है। और जैसे ही मैनेज your account पर क्लिक कर देंगे यहाँ पर आपको बहुत से ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो अब आपको यहाँ पर जो एक ऑप्शन दिख रहा है डिलीट your account का, तो अब आपको इस पर क्लिक करना है। और जैसे ही डिलीट your account पर क्लिक कर देंगे यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का पेज देखने को मिल जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर सबसे ऊपर जो एक ऑप्शन दिख रहा है temporary deactivate your Instagram account का, तो अब आपको इस पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको नीचे के साइड स्क्रॉल करना है और नीचे के साइड स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डिलीट your instagram account का, तो अब आपको इस पर क्लिक करना है। और जैसे ही डिलीट your instagram account पर क्लिक कर देंगे यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का पेज देखने को मिल जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर जो एक ऑप्शन दिख रहा है एंड्रॉइड ऐप हेल्प का, तो अब आपको इस पर क्लिक करना है। और जैसे ही एंड्रॉइड ऐप हेल्प पे क्लिक कर देंगे यहाँ पर नीचे आपको कुछ इस तरह से ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो अब आपको यहाँ पर नीचे से सेकंड नंबर पे जो एक ऑप्शन दिख रहा है मोबाइल ब्राउजर हेल्प का, तो अब आपको इस पर क्लिक करना है। और जैसे ही मोबाइल ब्राउजर हेल्प पे क्लिक कर देंगे फिर से आपको कुछ इस तरह का पेज देखने को मिल जाएगा। तो अब आपको नीचे के साइड स्क्रॉल करना है और नीचे के साइड स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा डिलीट your account का, तो अब आपको इस पर क्लिक करना है। और जैसे ही डिलीट your account पर क्लिक कर देंगे यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का पेज देखने को मिल जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर जो एक बॉक्स दिख रहा है अब आपको इस पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपसे आपके अकाउंट को डिलीट करने का रीजन पूछा जाएगा। तो अब आप जिस रीजन से अपने अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं आपको वो रीजन यहाँ से दे देना है, या तो आप यहाँ पर कोई सा भी रीजन दे सकते हैं। तो गाइस इस तरह से यहाँ पर आपको एक कोई रीजन दे देना है। उसके बाद अब आपको नीचे के साइड स्क्रॉल करना है और नीचे के साइड स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपसे आपके अकाउंट का पासवर्ड मांगा जाएगा। तो अब आपको इस बॉक्स में अपने अकाउंट का पासवर्ड दे देना है।
तो गाइस इस तरह से आपको इस बॉक्स में अपने instagram account का पासवर्ड दे देना है। अगर आपको आपके अकाउंट का पासवर्ड नहीं पता है तो यहाँ पर आई बटन पे एक video मिल जाएगी, जाकर आप उस video को देख लीजिएगा। उस video को देखकर आप बहुत ही आसानी से अपने instagram account का पासवर्ड पता कर सकते हैं, तो जाकर आप उस video को देख लीजिएगा। और गाइस यहाँ पर आप देखते हैं नीचे कुछ कंडीशन वगैरह बता रहा है कि अगर आप अपने अकाउंट को डिलीट कर देते हैं तो 30 दिन के बाद आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट होगा। अगर आप 30 दिन के अंदर में अपने अकाउंट को रिकवर करना चाहते हैं तो रिकवर कर सकते हैं, वरना 30 दिन के बाद आपका अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। 30 दिन के बाद आप अपने अकाउंट को रिकवर भी करना चाहेंगे तो आप अपने अकाउंट को 30 दिन के बाद रिकवर नहीं कर पाएंगे, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। उसके बाद गाइस अब आपको यहाँ पर जो एक ऑप्शन दिख रहा है डिलीट का, अब आपको इस पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही डिलीट पे क्लिक कर देंगे यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का पेज देखने को मिल जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर ओके पे क्लिक कर देना है और जैसे ही ओके पे क्लिक कर देंगे आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। तो गाइस इस तरह से आप बहुत ही आसानी से अपने instagram का purana account delete कर सकते हैं। तो गाइस अब चलिए जान लेते हैं कि new account kaise banaye हैं। तो गाइस जैसे ही आप अपने instagram का purana account delete कर देंगे यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का पेज देखने को मिल जाएगा। तो अब आपको नीचे यहाँ पर जो एक ऑप्शन दिख रहा है साइन अप का, अब आपको इस पर क्लिक करना है। और जैसे ही साइन अप पे क्लिक कर देंगे यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का पेज देखने को मिल जाएगा। तो अब आपको इस बॉक्स में अपना मोबाइल नंबर या तो अपना ईमेल आईडी दे देना है। तो गाइस इस तरह से आपको इस बॉक्स में अपना ईमेल आईडी या तो अपना मोबाइल नंबर दे देना है। उसके बाद अब आपको यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। और जैसे ही नेक्स्ट कर देंगे आपके उस मोबाइल नंबर पे या तो ईमेल आईडी पे एक ओटीपी आएगा, एक कोड आएगा, तो आपको उस ओटीपी को, उस कोड को यहाँ पर देना होगा। अगर आपका मोबाइल नंबर इसी फ़ोन में है तो ये ऑटोमेटिक ले लेगा और यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का पेज देखने को मिल जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर ऊपर वाले बॉक्स में अपना नेम दे देना है, जिस नेम से आप अकाउंट बनाना चाहते हैं। तो गाइस इस तरह से आपको ऊपर वाले बॉक्स में अपना नेम दे देना है, जिस नेम से आप अकाउंट बनाना चाहते हैं। उसके बाद नीचे वाले बॉक्स में अपने अकाउंट के लिए एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। तो गाइस इस तरह से यहाँ पर अपने अकाउंट के लिए एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। उसके बाद अब आपको यहाँ पर जो एक ऑप्शन दिख रहा है कंटिन्यू एंड साइन कॉन्टैक्ट का, तो अब आपको इस पर क्लिक करना है। और जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का पेज देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ मांगा जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ दे देना है। तो गाइस इस तरह से यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ दे देना है। उसके बाद अब आपको यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। और जैसे ही नेक्स्ट कर देंगे यहाँ पर यूजर नेम क्रिएट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर अपने अकाउंट के लिए एक यूजर नेम क्रिएट कर लेना है। तो गाइस इस तरह से आपको यहाँ पर अपना नेम और कुछ कोड वगैरह देकर आपको एक यूजर नेम क्रिएट कर लेना है। उसके बाद अब आपको यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। और जैसे ही नेक्स्ट कर देंगे यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का पेज देखने को मिल जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर स्किप पे क्लिक करके इसको यहाँ से स्किप कर देना है।
और जैसे ही स्किप पे क्लिक कर देंगे, यहाँ पर प्रोफाइल फोटो सेट करने के लिए बोला जाएगा, तो सेट करना चाहते हैं तो सेट कर लीजिए, वरना यहाँ से भी आपको स्किप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का पेज देखने को मिल जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर एरो के आइकन पर क्लिक कर देना है और जैसे आप एरो के आइकन पर क्लिक कर देंगे आपका अकाउंट बनकर कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर आप देखते हैं मेरा अकाउंट बनकर कंप्लीट हो चुका है। तो गाइस जिस तरह से आप बहुत ही आसानी से अपने instagram का purana account delete करके एक new account बना सकते हैं, एक न्यू आईडी बना सकते हैं।